So today first update is about Prime Minister Narendra Modi sir. So recently Dubai में क्लाइमेट चेंज समिट COP28 हुआ, जहां पर पीएम मोदी सर की एक फोटो इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी के साथ बहुत ही वायरल हो रही है, जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं। और जैसे ही ये फोटो सोशल मीडिया में आई, हर जगह बस यही यही फोटो दिख रही थी, जहां पर मेलोनी इस फोटो को शेयर करते हुए लिखती हैं, meeting friends is always a delightful, hashtag melody. और ये हैशटैग मेलोडी बहुत ही वायरल जा रहा है यार। So next update is about Animal movie. So Animal movie ने वर्ल्ड वाइड डे वन में 116 करोड़ का बिजनेस कर लिया है। एंड now उसके बाद आलिया भट्ट रणबीर कपूर की फोटो शेयर करते हुए लिखती हैं, for taking such a huge strike as an artist, for making our daughter take her first steps away, congratulation my not so little Animal. So next update is about BOBBY DEOL। So after Animal movie success, BOBBY DEOL की एक फोटो बहुत ही वायरल जा रही है, जहां पर वो इस सक्सेस से बहुत ही खुश दिख रहे हैं और वो कहते हैं कि it's feel like a dream, ये एक सपने जैसा है, thank you so much for everyone. और BOBBY DEOL इस चीज़ को डिजर्व भी करते हैं यार, क्योंकि इस सक्सेस के लिए उन्होंने सालों इंतज़ार किया है और ये BOBBY DEOL की पहली ऐसी मूवी है जिसने इतनी बड़ी सक्सेस को अचीव किया है। So next update is about Mahendra Singh Dhoni. So in recently conference में महेंद्र सिंह धोनी सर से एक क्वेश्चन पूछा गया कि आप यूट्यूबर क्यों नहीं बन जाते, जहां पर Ms ddhoni रिप्लाई देते हैं, मुझे नहीं लगता कि मैं कभी यूट्यूबर बन सकता हूँ, इट्स अ वेरी टफ और मैं बहुत मूडी भी हूँ और मेरे तरफ से ये नेचुरल नहीं आएगा, शायद मैं 3 या 4 वीडियो पोस्ट कर सकता हूँ बट मैं सीधे एक साल के लिए डिसअपियर हो जाऊँगा, like my Instagram account. So next update is about Virat Kohli. जैसे कि हम सभी को पता है कि विराट कोहली की नवीन के साथ मैच के दौरान वर्बल फाइट हो गई थी आईपीएल में, तो उसके बाद एक ऐसी न्यूज़ निकल के आ रही है कि आफ्टर मैच सलमान आगा ने विराट कोहली को मैसेज भेजा था इंस्टाग्राम में और वो कहते हैं कि कोहली बच्चे ईजी हो जा, क्या हो गया, calm down Kohli, what happened. क्या लगता है आपको ऐसे मैसेज के बाद क्या कोहली शांत हो जाते? And now we are all knows Virat Kohli और नवीन का ड्यूरिंग odi world cup में पैचअप हो गया है। So next update is about Badshah. तो कुछ टाइम पहले बादशाह की एक फोटो बहुत ही वायरल जा रही थी जहां वो मुरल ठाकुर के साथ दिख रहे थे। लोग ऐसा सोच रहे थे कि वो डेटिंग कर रहे हैं, बट मुरल ठाकुर ने इस डेटिंग रूमर में क्लेरिफिकेशन देते हुए कहा, it's not what are you thinking. लेकिन अभी रिसेंटली बादशाह की एक फोटो बहुत ही वायरल जा रही है जहां पर वो पाकिस्तानी एक्ट्रेस हानिया आमिर के साथ पिक शेयर करते हुए दिख रहे हैं, जहां पर इस फोटो को शेयर करते हुए हानिया लिखती हैं, kids went shopping. So next update is about Kapil Sharma और Sunil Grover. So after many years Kapil Sharma और सुनील ग्रोवर का फाइनली पैचअप हो गया है। अभी रिसेंटली नेटफ्लिक्स में अभी उनका एक वीडियो आया जहां पर ये दोनों साथ में स्क्रीन शेयर करते हुए दिख रहे हैं। और अगर हम इनकी फाइट के बारे में बात करें तो जब इनकी टीम ऑस्ट्रेलिया जा रही थी तो फ्लाइट में कपिल शर्मा और सुनील ग्रोवर के बीच में कुछ फाइट हो गई थी एंड उसके बाद ये दोनों ने आपस में मिलना बंद कर दिया एक दूसरे से, जिसके बाद कपिल शर्मा ने कई बार इनसे माफ़ी मांगी लेकिन सुनील ग्रोवर ने अपना कोई रिएक्शन नहीं दिया। लेकिन फाइनली इनका पैचअप हो गया, that's a good news. So next update is about Shahrukh Khan. So in recently in ask S R K session में एक फ़ैन ने उनसे एक सवाल पूछा जहाँ पर वो पूछता है कि आपका वीक पॉइंट क्या है, जहाँ पर एस आर के रिप्लाई देते हैं I guess family isn't that for everyone. And आगे डंकी के नए गाने के बारे में उनसे पूछा जाता है, निकले थे हम कभी घर से। देन वो रिप्लाई देते हैं कि ये मुझे मेरे पेरेंट्स दिल्ली के दोनों को और मेरे दोस्तों की याद दिलाता है जो समय जा चुका है। So next update is about T twenty match in Raipur stadium. So अभी रायपुर में जो रिसेंटली टी ट्वेंटी का मैच हुआ था इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का, सो बिफोर मैच स्टेडियम की इलेक्ट्रिसिटी कट हो गई थी क्योंकि उस स्टेडियम का अप्रोक्सीमेट तीन करोड़ का इलेक्ट्रिसिटी का बिल पेंडिंग था। एंड जैसे तैसे करके मैच के लिए इलेक्ट्रिसिटी का इंतजाम किया गया और इस मैच में उनका 1.4 करोड़ का खर्चा हो गया। मतलब अगर बिल और खर्चे को जोड़ा जाए तो 4.4 करोड़ का तो कर्जा ही हो गया। So next update is about Virat Kohli. So Virat Kohli की रिसेंटली अभी एक फोटो बहुत ही वायरल जा रही है जहां पर वो लंदन में अपनी फैमिली के साथ वक्त बिता रहे हैं। ये कुछ फोटोज हैं उनकी। So next update is about Bigg Boss. So आपने बिग बॉस में एक आवाज़ तो ज़रूर सुनी होगी कि बिग बॉस चाहते हैं। इस आवाज़ का वॉइस ओवर विजय विक्रम सिंह करते हैं। तो उन्होंने बताया है कि लोग उन्हें और उनकी फैमिली को थ्रेट देते हैं फॉर कंटेस्टेंट एविक्टेड। और वो आगे कहते हैं कि मुझे लोगों को बताना पड़ता है कि बिग बॉस में ऐसी दो आवाज़ें होती हैं, वो आवाज़ जो कंटेस्टेंट के साथ इंटरेक्ट करती है वो दूसरी आवाज़ होती है, मेरी नहीं। मैं वो नहीं हूँ जो कंटेस्टेंट को एलिमिनेट करता है, वो ऑडियंस के वोट के अकॉर्डिंग होता है। So next update is about G T A six game. So recently news निकल के आ रही है कि before G T A six release developer के बेटे ने गेम्स के बारे में कुछ डिटेल टिकटॉक में लीक कर दी। वैसे अगर गेम की बात की जाए तो ऐसे गेम बनाने में बहुत ही मेहनत और बहुत ही पैसा लगता है। जी टी ए सिक्स का ट्रेलर फाइव दिसंबर को रिलीज़ हो जाएगा। Thank you.